नमस्कार पहाड प्रभाद देख रहे हैं आप और आपके साथ मैं हूँ कॉशल सेड बुलेटिन के शुरुआत करेंगे इस वक्त की बड़ी खबर के साथ बड़कोट से इस वक्त एक बड़ी खबर आ रही है जहां होटल पर पहाडी से बोल्डर गिर गया है बड़कोट से आपको बता रहे हैं होटल पर पहाडी से बोल्डर गिरा है और बोल्डर गिरने से चार मंजिला यह होटल है जो छती गरस्त हो गया है होटल की एक तरफ की छट और दीवार छती गरस फुई है बड़ी खबर आपको बतार है बोल्डर गिरने से चार मन्जिला होटल छती गरस्ट हो गया है बढ़कोट की ये बड़ी खबर तस्वीरे भी हम आपको दिखा रहे है बोल्डर देखिए वो पत्तर देखे कितना बड है जो इस चार मंजिला होटल पर गिरा है इस बोल्डर की वज़े से इस होटल की छट और दीवार च्छती गिरी है और इसकी वज़े से इस होटल की छट और दीवार को नुक्सान पहुचा है नितिन हमारे समowat दाता इस ख़बर पर ज्यादा जनकारी के साँ़ ज़ू गए है नितिन ये बड़ी घटना भी होसकती थी एक एक चार मंजिला होटल है और इसी के पास में ही All Weather कारे के जो कारे कारे है वो किया जा रहा था कि अचानक पे जो पहाड़ी से जो एक बोल्डर है बोल्डर गिर जाता है और जो होटल है होटल का जो किनारे का हिस्सा है उसकी चट तोड़ते वे नीचे का एक कमरा उसको छती कर देता है इसमें परसासम की टीम मौके पर पहुची है इसके साथ-साथ जो All Weather की टीम है वो जो एनेक्ष विवाग यानि जो राष्टे राजमार विवाग है वो भी मौके पर पहुचा है लेकिन इसमें एक जनीमत की बात ये रही कि जिस वक्ति ये हाथसा हुआ है ये एक अच्छी बात रही कि आवाजाई उस समय नहीं थी अगर आवाजाई होती तो हम इसे बात स माम जानकारी के लिए और इस यात्रा के लिए ओनलाइन आवेदन करना होगा और इस खबर पर जादा जानकारी के साथ देहरादून से हमारे समवादाता विनोद कुमार हमारे साथ जुड़ गए हैं विनोद एक जुलाई यानि कल से चारधाम यात्रा की शुरुवात हो रही है लेकिन फिलाल सिर्फ इस्थानिये लोगों को ही यात्रा करने की पर्मीशन है इसकों लेकर क्या कुछ तैयारियां शासन प्रशासन और सरकार की ओर से की गई हैं किस तरह की गाइडलाइन है और आउनलाइन आवेदन करने की क्या कुछ नियम रखे गए हैं इसको विस्तार से बताईए जी देखें कोशल मैं सबसे पहले तो आपको बताऊं कि जिस तरह से चारधाम यात्रा को लेकर पूरी तरह से तीर्थ प्रोहित और पंडे समाज का एक विरोध लगातार जारी था लेकर हम राज्य सरकार और पंडे तीर्थ प्रोहित समाज की पूरी तरह से सहमती बन गई हैं जिसके चलते एक जुलाई यानि कल से उत्राखंड में चारधाम यात्रा को सुचारू कर दिया जाएंगे नियम भी देवस्तानम बोर्ड की तू और से रखे गए हैं तमाम सैनिट्राइजर और कोरोन से बचने के लिए जितने भी यतियादी कदम है उनका फोलो करना पड़ेगा सबसे मैत पूर्ण यह है कि जितने भी अब चारधाम यात्री जो स्रधालू होंगे वो भक्त होंगे सिर्फ उत्राखंड के लोग ही स्रधालू ही दर्शन कर सकेंगे चारोधामों का बहर के जो अन्य छेत्रों या प्रदेशों के लोग यानि स्रधालू जो आते थे उनको अब ही उत्राखंड में चारधाम यात्रा करने की अनुमती नहीं दी गई है लेकिन इतना जरूर है कि अभी जितने भी उत्राखंड के चारधाम यात्रे करने वाले यात्री होंगे श्रधालू होंगे उनको आवेदन करना होगा रिजिस्टेशन करना होगा और देवस्थ लेकिन बाहर से आने वाले अगर बाहर से कोई व्यक्ति चारधाम यात्रा के लिए आता है तो उसको चोदा देनों के लिए कॉरंटीन भी रखने की एक प्रिकरिया की गई है और उसको पूरी तरह से कॉरंटीन व्यवस्ता के प्रिकरिया के अनुरूप गुजरना होगा तब बाहरी प्रदेशों और बाहरी चेतरों के लिए आवाजाई पूरी रूप से उत्राखंड में बंद है क्योंकि कोई भी व्यक्ति अब चारधाम यात्रा नहीं कर सेगे का लेकिन इतना जरूर है कि जो उत्राखंड के लोग हैं और उत्राखंड के तमाम पूरे तेरा सबसे बड़ी चुनोती भी हम इसको कहेंगे कि राज्य सरकार के सामने खुद एक यही बड़ा कारण था कि चारधाम यातरा को किस तरीके से सुरू की जाए क्योंकि लगातार कोशल आप भी देख पा रहे हैं कि लगातार उत्राखंड में कोरोना का पूरा असर देखा जा र रहा है और यह लाजमी भी है कि अगर तीर्थ परोहित पंडे समाज चारधाम यातरा का विरोध कर रहा है तो कोई गलत बात नहीं होगी क्योंकि लगातार पहार से लेकर मैदान तक पूरी तरह से कोरोना का कहर बरपाया हुआ है ऐसे में राज्य सरकार के सामने सबसे बड करना गया है कि आने वाली चारधाम यातरा के लिए कल से चारधाम यातरा शुरू होने वाली है जिसके लिए प्रदेश सरकार ने नई गाइडलाइन भी जारी कर दी है लेकिन तीर्थ पुरोहित समाज इसका विरोध कर रहा है रिपोर्ट देखिए कोरोना संकटकाल की वज़ा से बंद पड़ी उत्राखंड की चारधाम यातरा को फिर से शुरू करने का फैसला लिया गया है सरकार के कोशिस है कि धार्मिक पर्याटन खास कर चारधाम यातरा को शुरू कर एक अच्छा संदेश दिया जाए कर्षा करेंगे चारधाम यात्रा कई माएने में बेहत खास है इन चारों तिर्थों से ना सिर्फ लोगों की धार्मिक भावनाय जुड़ी है बलकि इसे पांच लाग से ज्यादा लोगों की रोजी रोटी भी जुड़ी हुई है उधर तिर्थ पुरोहित समाज से जुड़े लोग अभी भी चारधाम यात्रा के संचालन के पक्ष में नहीं है गंगोत्री धाम के तिर्थ पुरोहितों का कहना है कि वो देव स्थानम बोड के हर फैसले का विरोध करेंगे मेरा कहना है कि आप बिना धामों में दियता जुड़ाये हुई ना रेस्टोरेंट कुला है और नहीं कोई दुकाने शुला है और नहीं आप अपने गेस्टाफों को खोले हैं फिर भी आप लोगों को जो है एक रातरी विश्राम की अनमुती दे रहे हैं जो की सरासर गलत ह और इस समय हमारे चारों धाम की इस्टी से बिलकुल मुक्त हैं और उतराखन सरकार जबड़स्ती धामों में कोरोना बेजना चाहती है हम इसका संपूर कृत्पूरित विरोध करते हैं पिछले सीजन के अगर बात करें तो यमनोत्री धाम में 4,65,534 तिर्थियात्री आये थे जबकि गंगोत्री धाम पांच लाग 30,334 श्रत धालू तो गेदारनाध धाम 10,03 तिर्थियात्री जबकि बदरीनाध धाम करीब 12,5 लाग श्रत धालू आये थे मगर इस बार कोरोना लॉक डाउन की वज़ा से चार धाम विरान है उत्तरकाशी से दिखबीर विष्ट के साथ देहरादून से विनोत कुमार की रिपोर्ट एवी पी गंगा पेट्रोल और डीजल के बढ़ते दाम और महेंगाई को लेकर प्रदर्शन करने पर पूर्व सियम हरी श्रावत समेथ कई कॉंग्रेसी नेताओं पर मुकदमा दर्श कर लिया गया है आपदा प्रबंदन अधिनियम के तहट ये मुकदमा दर्श हुआ है पुलिस ने COVID-19 के नियमों का पालन नहीं करने और सोशल डिस्टेंसिंग का उलंगन करने को लेकर ये मुकदमा दर्श किया है आपको बताते हैं कि कल पूर्व सियम हरिश रावत और कॉंग्रेस के कई नेताओं ने बैल काली पर बैठकर पेट्रोल और डीजल की बड़ी कीमतों के खिलाफ प्रदर्शन किया था और इसी से जोड़ी देहरदून से एक बड़ी ख़बर आ रही है आपको बताती कि आज धरने पर बैठेंगे हरिश रावत गवर्नर हाउस में अकेले धरना देंगे हरिश रावत बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं कल हरिश रावत पर मुकद्मा दर्ज हुआ था सोशल डिस्टेंसिंग के उलंगन पर एपायार हुई थी कॉंग्रेस नेताओं के साथ हरिश रावत ने बैल गारी पर प्रदर्शन किया था तेल के बड़ती कीमतों के विरोध में और अब हरिश रावत पर ये मुकद्मा दर्ज हुआ जिसके विरोध में वो गवरनर हाॉस पर धर्वना देंगे अकेले ही विनोध हमारे समवाद दाता इस खबर पर जादा जानकारी के साथ जो गए विनोध आज गवर्नर हाउस पर हरीश रावत धरना देंगे कि इतने बजे ये धरना है और फिलाल कब तक तक तैयारी है हरीश रावत के निकलने के जी देखे कोसल सबसे पहले तो मैं बताओं कि हरीश रावत पूर्ण उपसे राज्य सरकार पर पूरी तरह से हमलावार है हाला कि वो पूर्ण में सोदा दिनों के लिए हॉम कॉरिंटीन जरूर थे लेकिन कल उनकी हम कॉरिंटीन के अभदी जैसे ही समाप सुई तो उन्होंने जमकर सरकार पर हला बोला चाहे राजिस सरकार हो चाहे केंद्र सरकार हो डिजल पैटरोल की बड़ शी कीमती महिंगा है और खाद्यान की जैसे कीमतों में इजाफा हो दहा है उसके विरोध में कल उन्होंने बैल गाड़ी पर अपना विरोध जता है उनके साथ थे जिसके चलते तमाम कोरोना वाइरस से बचने के लिए जितने भी एतियादी कदम है उनका उलंगन वहां देखने को मिला जिसके चलते पुलिस परशासन की ओर से उन पर और उनके सहयोग जिसके विरोध में आज राजभवन के आएक कारिकरम उन्होंने रखा गया है सांके देख धरना देंगे राजभवन के आरी अकले बैठ कर लेकिन अभी उसका समय निर्धारिद नहीं किया गया है कि लगातार अब ऐसा भी माना जा रहा है कि जितनी भी धरने और प्रोटे लेकिन समय अभी निर्धारिद नहीं किया गया है लेकिन इतना जरूर है हरी इस रावत का हला बोल राजिस सरकार और केंदर सरकार पर लगातार बना हुआ है लेकिन इतनी थोड़ी सी बानगी ये अलग नजर आती है कि जा कॉंग्रेस पार्टी हला तो बोल रही है लेकिन अलग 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 इस्तानों पर धन्ला एक बुद्धे को लेकर किया जा रहा है तो गुद्धाजी का असर भी कॉंग्रेस पार्टी में लगता नजर आ रहा है विल्कुल भाँ शुक्रिया विनोद आपका तमाम जान कारी कि आगे बढ़ती महंगाई के विरोध में उत्र देहरादून में पूरो सीम भरीश रावत का ये धरना बढ़ती महंगाई के खिलाब पेट्रोल डीजल रसोई गैस समेत आम आदमी की जरुवत की हर चीज महंगी हो रही है जिसे लेकर विपक्ष प्रदेश सरकार के साथ के इन सरकार पर भी हमलावर पेट्रोल डीजल के दाम जिस तरीके से आश्मान पहुंच गए हैं खाने की चीजों के दाम जिस तरीके से तेल महंगा दाल महंगी चावल आटा महंगा नमक महंगा कोई चीज ऐसी नहीं है जिसके दाम आश्मान की तरफ नहीं बढ़ ले हैं और अब यातायाद भी महंगा हो गया मतब आपने हरीश रावात उत्राखंड में विपक्ष का बड़ा चेहरा है साथ ही वो प्रदेश के मुख्यमंत्री भी रह चुके हैं विपक्ष को लंबे समय के बाद सरकार को घेरने के लिए कोई मुद्दा हाथ लगा यही वजा है कि कॉंग्रेस जिसे जो शोर से उठा रही है यह भी प्रात्ना करने आया हूँ कि महंगाई बढ़ रही है और लोग परिशान है बेचारे तो आप यह महंगाई कम हो इसके लिए भी केन सरकार को सत्वुद्दी है उधर कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंग भी पार्टी कारकरताओं के साथ धरने पर रहे है बढ़ती महंगाई को लेकर कॉंग्रेस कारकरताओं ने विरोध जता है कॉंग्रेस का कहना है कि महंगाई से आम आदमी त्रस्त है मगर सरकार कोई राहत देने के मूड में नहीं है आज अंतराष्टि वाजार में जो कच्छा तेल है वो नियुनतम दर पर है और उसके वाजूद भी पेट्रोल डीजल के दाम आसमान चूरह है हालत यह है कि डीजल के दाम जादा और पेट्रो के दाम कम हो गए है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि केंदर में कैसी सरकार बैठी है कोरोना महमारी के संकट की वज़ा से आम आदमी की आर्थी के स्थिपी खराब है और बेरुजगारी बढ़ी है ऐसे में पेट्रोल डीजल के कीमते लगातार बढ़ने से जनता की जेब और धिली हो रही है मगर दुर्भागी की बात ये है कि उत्तराखंड में विपक्ष के नेताओं की आपसी खिस्तान के वज़ा से विपक्ष एक जुट नहीं है और इसी वज़ा से जनता के मुद्दे दबे रह जाते हैं देहरादून से विनोध कुमार की रिपोर्ट एवीपी गंगा और अब एक बहुत बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं चार सो अठारा लोगों की मौत हुई है देश में कोरोना मरीजों की संख्या पांच लाग छेयासट हजार आठ सो चालिस हो गई है तो बड़ी ख़बर आपको बता रहे हैं कोरोना के आकड़ों से जूड़ी देश में अब तक 16,893 लोगों की मौत हुई है तो बड़ी ख़बर देश में 24 घंटे में 18,522 नए मरीज मिले हैं जबकि 418 लोगों की जान चली गई है चीन के साथ लद्दाग में हुए विवात को लेकर कॉंग्रेस सरकार से जवाब मांग रही है देहरादून में कॉंग्रेस प्रदेश अध्यक्ष प्रीतम सिंग ने प्रेस कॉंफरेंस की कॉंग्रेस का कहना है कि सरकार को ये पूरी तरह से साफ करना चाहिए कि लद्दाग में वास्तव में हुआ क्या है अगर कोई अतिकर्मन नहीं हुआ तो देश के बीज जाबाज सेनिकों ने अपनी शाधत क्यों दी ये पताना होगा देश के प्रदाग में आज देश की स्तितिय आप देख लीजिए चीन हमारी सीमाओं में तिक्रबन कर रहा है पाकिस्तान लगातार सीस फायर का उलंगन कर रहा है नेपाल रास्ट जिससे हम ये कहते हुए नहीं थकते ररक्षा मंतरी जी ने भी जब वर्चल रेली की कहा कि नैपाल से हमारे मारा बेटी और रोटी का रिच्ता है लेकिन आज वो रिच्ता धरक रहा है नैपाल भी जो है हमें आँख दिखाने का चाम कर रहा है श्रीलंका के अंदर चीन ने निबल बेस तयार कर दिया है बांगना देश भी सीधे मोहम से बात करने के लिए तैयार में नैनिताल और भवाली के बीच पाइंस के पास एक कार 20 फिट गहरी खाई में जा गिरी इस्थानी निवासियों ने मौके पर पहुँश कर तली ताल पुलिस को इसकी जानकारी दी और रेस्क्यू शुरू किया गया हाथसे में कारसवार चार लोगों में से दो लोग घायल हो गए जिनें अस्पताल में भरती कराए गया है वेस्पिट गहरी खाई में कार गिरी कार सवार दो लोग इसमें घायल हो गए हाला कि दो लोग किसी तरह उपर निकलाए और फिर स्थानी लोग और पुलिस ने जो घायल थे उनको रेस्क्यू किया सिक्षा मंत्री अर्विन पांडे ने सचिवाले में सिक्षा विभाग की बैठक ली मीटिंग में सिक्षा विभाग की आला धिकारी मौझूद रहे सिक्षा मंत्री ने ये बैठक प्रदेश के 95 ब्लॉकों में खुलने वाले इंग्लिश मीडियम स्कूलों को लेकर रखी थी सिक्षा मंत्री अर्विन पांडे ने स्कूलों को खोलने के लिए टीम का गठन किया है टीम का नाम एजुकेशन स्टीएफ टीम रखा गया है जिसके हेड मुकुल सती को बनाए गया है इसमें हम 190 स्कूल हम इंग्लिश मेडियम बनाना चाहते हैं जो सिक्षा की उग्रवत्ता को अच्छे मुकाम देंगे उसके लिए कमिटी बना के हमने नर्देश दिया है राजी गौंधी नवोता बिद्दैले हैं जो हमारे पहले से बने हुए हैं उनकी सिक्षा की गुरवता अच्छी हो और उनने प्रोपर अध्यापकोंगी जो कमी उसको पूरा किया जाए उसके लिए नर्देश दिया है कमिटी बनाई है बिलकुल अभी किसी किमत भी कहीं से कहीं था कि हम बच्चों के जीवन से खिलवाड़े नहीं का सकते ना हम को जल्दबाजी में कोई नर्देश लेना चाहते है देरदून इस्तित विधान सभा की बाहरी दिवार पर नंदा देवी राजजात यात्रा का चित्र बनाए गया है उत्राखन की लोग संस्कृति को बढ़ावा देने और विरासत को संजोने के लिए ये एक कोशिश की गई है विधान सभाद्यक्ष ने इस चित्र का अनावरण किया ये छोटे से ब्रेक लिए रुक रहे हैं फॉरन वापस लोटते हैं लेकिन आपका पॉफ्यूम रह गया नाइस फ्रेग्रम्स बिना गैस वाला फॉग ये जल्दी से उड़ेगा नहीं रहेगा नूट्रिशन पूरा ना होने की कारण बार बार बीमारी या थकान होती है मैक्सी रिच डेली मल्टी विटमिन आपका नूट्रिशन पूरा करे और आपकी इम्म्यूनिटी बढ़ाए ममा दोस्तों के साथ मैं रोलर कोश्टर पर क्यों नहीं जा पाता हूँ ममा मैं बढ़ा तो हो रहा हूँ पर बढ़ूंगा कब तेजी से बढ़ने के लिए उसे दें कॉम्प्लेंड जिसमें हैं 100% first class protein और 34 vital nutrients जिससे अन्यम बच्चों के मुकाबले कॉम्प्लेंड पीने वाले बच्चे पढ़ें दुखनी तेजी से बताएए क्या चाहिए? Amazon, आपकी अपने दुकान Amit Ji, सुनाएप अपना बिकाजी भुजिया किसी से शेर नहीं करते? नहीं किसे अपको, who told you? बिकाजी गाएगा? बिकाजी भुजिया, आपको देता है दर्थ से पूरी आसाती, एक भरपूर सिंदिकी ये कोई टेंपरिली पेन किलर नहीं, आयूर्वेदिक आशधी है बिकाजी भुजिया, बिकाजी भुजिया, बिकाजी स्वागत है आपका कोटद्वार में अवैत खनन की शिकायत पर राजस्व सिचाई और वन विभाग की टीम ने मिलकर छापे मारी की सर्वे के दोरान प्रशासन की टीम ने खो नदी में मानकों के विपरीत खनन की पुस्ती की है टीम का कहना है कि नदी कई जगों पर चेनलाइजेशन कार्य में एक चौथाई भाग नहीं छोड़ा गया है वहीं कई जगों पर 20-22 फेट के गहरे गड़े कर दिये गए हैं जहां बारिश होने पर जल जमाव होकर खत्रा पैदा हो सकता है हम चाहते हैं कि यहां परटेक का आना पुना शुरू हो उसके तहत ऐसा नहीं है कि इंक्वारी हमारे पास बहुत इंक्वारीज हैं टूरिस्ट आने को तक पर है परंतु टूरिस्ट यह चाहता है कि मुझे साथ दिन इंस्टिउशनल कुरॉंटाइन ना होना पड़े या साथ दिन होम करणटाइंग जिसके तहित वो पेमेंट पर किसी भी होटल में स्टे कर सकता है। यहां पर जो एक चौथाई भाग छोड़ा जाना चाहिता। वो पिक्षित मातरा में बहुत ज्यादा इस्थान नहीं है। यहां सप्लाई हो रहा है पानी में साप तक नजर आ रहा है। उत्राखन की कुछ और खबरों का रुक करते हैं फटाफट अंदाज में। नहीं ताल में पेट्रोल और डीजल की बड़ी कीमतों के खिलाफ कॉंग्रेस ने खुला मोर्चा धरने पर बैठे कॉंग्रेस इने था एस्थीम के जरिये राश्पती को भेजा गया पन। महंगाई के विरोद में हलबानी में भी कॉंग्रेस का धरना कॉंग्रेस कारेकरताओं ने राज रिपाल को गया पन भेजा। अरिद्वार में कॉंग्रेस कारेकरताओं ने किया प्रदर्शन बढ़ती महंगाई को लेकर सरकार के खिलाफ अल्ला बोल। विकास नगर में सिचाई के लिए पानी ना मिलने को लेकर किसानों ने किया प्रदर्शन नहर का पानी बंद कर नहर में ही बैठ कर किया विरोग जोशी मड़ में कई घंडे बाद खुला बद्रीनाथ हाईवे, लामबगड के पास हाईवे पर गिरा था मलवा कटीमा में मुखे बाजार के पास फिर शासन ने रुखवाया अवैद निर्मान, व्यापारी पर अवैद निर्मान कराने का रोग चमोली के अस्पताल में नर्स का गुपचुप तरीके से इंटर्व्यू कराने को लेखर हंगामा, हंगामे के बाद सियमों ने का कैंसिल होगा इंटर्व्यू पिधोरागर में मुसलाधार बारिश उसे कई मवेशियों की मौत तो एक महिला भी मल्वे में दबने से गंभी रूप से खायल तो फिलाल इस बुल्टिन में इतना ही लेकिना